आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें कॉलम वन में जो जॉइंट का टाइप दिया हुआ है, कॉलम टू में इसके एग्जाम्पल के साथ इसको करेक्टली मैच करके देखना है और बताना है कि कौन सा पेयर यहाँ पर सही मैच नहीं है या इसका सही एग्जाम्पल इसके साथ नहीं दिया हुआ। तो अपने क्वेश्चन को अगर देखें, पहला हमें दिया हुआ है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट और इसका एग्जाम्पल दिया है कि ह्यूमरस और पेक्टोरल गर्डल के बीच में ये हमें मिलता है। पेक्टोरल गर्डल से हमारा मतलब होता है कि शोल्डर का जो हमारा जॉइंट होता है और ह्यूमरस हमारी अपर आर्म की बोन होती है। तो हाँ, ये हमें सही टाइप का जॉइंट दिया हुआ है क्योंकि हम देखते हैं कि सभी डायरेक्शंस में काफ़ी फ्रीली हमारी आर्म्स मूव कर सकती हैं। तो पेक्टोरल गर्डल में और सिर्फ पेक्टोरल नहीं, पेल्विक गर्डल में भी, यानी शोल्डर के अलावा हिप जॉइंट में भी हमें इसी तरह का बॉल एंड सॉकेट जॉइंट मिलता है। तो ये तो करेक्ट हो गया। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, हमें दिया हुआ है पिवॉट जॉइंट, कार्पल और मेटाकार्पल के बीच में प्रेजेंट होगा। तो ये यहाँ पर गलत हो जाता है। पिवॉट जॉइंट जो हमें मिलता है एटलस और एक्सिस के बीच में मिलता है। हमारा वर्टिब्रल कॉलम या जो हमारी बैकबोन है, हमें मालूम है कि छोटे छोटे सब यूनिट्स की बनी हुई होती है जिनको हम वर्टिब्रे कहते हैं, और इन वर्टिब्रे में से जो सबसे पहला होता है उसको एटलस कहते हैं, जो कि स्कल के साथ हमारी बैकबोन को आर्टिकुलेट करता है, और दूसरा होता है एक्सिस। तो इन दोनों के बीच में हमें पिवॉट टाइप का जॉइंट मिलता है। तो ये यहाँ पर इसके सामने जो लिखा है ये इसका गलत एग्जाम्पल है, इनकरेक्टली मैच्ड है। और सैडल जॉइंट जो होता है ये हमें पिवट जॉइंट के सामने लिखा हुआ है, तो ये उल्टा यहाँ पर दे दिया है एग्जाम्पल, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि सैडल जॉइंट हमें एटलस एक्सिस के बीच में नहीं बल्कि थंब में हम देखते हैं कि इसके कार्पल और मेटाकार्पल के बीच में मिलता है। कार्पल जो हम टर्म यूज करते हैं रिस्ट बोन्स के लिए यूज करते हैं और मेटाकार्पल हम बोलते हैं पाम बोन्स को। तो थंब में हमें इस तरह का ये जॉइंट मिलेगा। तो ये दोनों हमारे गलत हो गए, उल्टा इनका एग्जाम्पल दिया हुआ है। सैडल जॉइंट की जगह पिवट का दे दिया, पिवट की जगह सैडल का दे दिया। फिर नेक्स्ट देखें, दिया हुआ है ग्लाइडिंग जॉइंट, ये हमारा कार्पल्स के बीच में हमें मिलेगा। जो हमने देख लिया था कि रिस्ट बोन्स होती हैं उनके बीच में हमें इस तरह का जॉइंट मिलता है, करेक्ट एग्जाम्पल दिया है। और ये चारों ही हमारे जो हैं ये मूवेबल जॉइंट्स हैं, यानी साइनोवियल जॉइंट्स जो होते हैं इनमें हम देखते हैं कि जो भी दो बोन्स आपस में अटैच्ड हैं जॉइंट में, उनके आर्टिकुलेटिंग सर्फेसेस के बीच में एक फ्लूइड फिल्ड कैविटी प्रेजेंट होती है जिसे साइनोवियल कैविटी कहते हैं, और इसमें साइनोवियल फ्लूइड भरा हुआ होता है जिससे कई तरह की मूवमेंट ये पॉसिबल हो जाती है इस जॉइंट में। फिर लास्ट में जो हमें दिया है फाइब्रस जॉइंट, ये हमारे पास इमूवेबल जॉइंट हो जाता है, किसी भी तरह की मूवमेंट इस जॉइंट में पॉसिबल नहीं होती क्योंकि थिक या हम कह सकते हैं स्ट्रॉन्ग फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू इस तरह के जॉइंट्स में बोन्स को आपस में जोड़े रहता है और वो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में कोई भी मोशन शो नहीं कर सकती। स्कल की बोन्स में बीच में इस तरह के जॉइंट्स प्रेजेंट होते हैं, बिल्कुल करेक्ट एग्जांपल है, इसीलिए वो आपस में ऐसे जुड़ी होती हैं जैसे पूरी ही फ्यूज्ड हो, अलग अलग बोन्स हो ही ना और कोई मूवमेंट वहाँ पर हो नहीं पाती। तो यहाँ पर फाइब्रस जॉइंट का या इमूवेबल जॉइंट का भी हमें करेक्ट एग्जाम्पल दिया है। हमें चूज ये करना था, सेलेक्ट करना था कि कौन से पेयर्स करेक्टली मैच्ड नहीं है, तो हमारे टू और थ्री यहाँ पर गलत हो गए क्योंकि पिवट जॉइंट हमें एटलस और एक्सिस के बीच में मिलता है और सैडल जॉइंट हमें थंब में कार्पल और मेटाकार्पल के बीच में मिलेगा। तो यहाँ पे इनकरेक्ट के लिए हम आंसर अपना मार्क कर देंगे ऑप्शन ए। टू और थ्री हमें गिवन टाइप ऑफ जॉइंट के गलत एग्जाम्पल यहाँ पे दिए गए हैं।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।